Everyone, this is Pratibha, welcome back to my channel Believe to Learn. So friends, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यूपी lt grade में आठ से नौ हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती होनी है और उसका विज्ञापन आपको सितंबर तक देखने को मिल सकता है। तो अब ऐसे में एक बड़ा सवाल अभ्यर्थियों के मन में आता है कि किस विषय में कितने पद निकलेंगे या किन किन विषयों की जो भर्ती है वो निकलेगी, ताकि वो उसी हिसाब से अपनी तैयारी को शुरू कर सके। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे कि किस विषय में कितनी भर्ती निकलने की संभावना है। दोस्तों, ये आंकड़ा हंड्रेड परसेंट सच तो नहीं है क्योंकि अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन पिछले जितने वर्षों में भी यूपी lt grade की भर्तियां निकली और उनके एक एवरेज के आधार पर हम आपके सामने आज कुछ आंकड़े प्रेजेंट करेंगे जिसमें आपको ये बताएंगे कि किस विषय में लगभग कितनी जो भर्तियां हैं, कितने पद जो हैं वो निकल सकते हैं। और ये आंकड़े ऑलमोस्ट जो हैं वो पचानवे परसेंट आप बिलीव कर सकते हैं क्योंकि इतने ही पद निकलने की संभावना जो है वो lt grade में बनी हुई है। तो मैं आपको दिखाना चाहूंगी, आप देख सकते हैं सबसे बड़ी बात कि किन किन पदों के लिए lt grade में भर्ती निकलेगी। तो आप देख सकते हैं कि हिंदी में आपकी छह सौ से और अधिक मेल्स के लिए और जो सात सौ से अधिक फीमेल्स के लिए निकल सकती है, जबकि इंग्लिश की अगर हम बात करें तो छह सौ से अबव आपकी मेल के लिए और छह सौ से अबव आपकी फीमेल के लिए निकल सकती है। मैथ में भी सबसे ज़्यादा वैकेंसीज निकलती हैं, मैथ का भी आंकड़ा इसके आसपास ही रहेगा पाँच सौ छह सौ का दोनों के लिए ही, ठीक है। अगर हम साइंस की बात करें तो साइंस में भी आप आंकड़े देख सकते हैं कि साइंस में पाँच सौ से अधिक मेल के लिए और चार सौ से अधिक फीमेल के लिए जो वैकेंसीज हैं वो निकल सकती हैं। अगर हम कंप्यूटर की बात करें तो computer, music, Urdu, commerce, social science, biology, Sanskrit, agriculture, art, physical education, इन सभी की वैकेंसीज निकलनी है। सबसे कम जो वैकेंसी निकलने की संभावना है वो म्यूजिक में है, ठीक है। हालांकि फीमेल कैंडिडेट्स के लिए ज़्यादा वैकेंसीज निकल जाएंगी, उसमें उर्दू में भी कम वैकेंसीज निकलेंगी और कॉमर्स में भी वैकेंसीज कम निकलेंगी। सबसे ज़्यादा आपकी सोशल साइंस में, आपका उसके अलावा मैथ में आप देख सकते हैं, हिंदी में भी इस बार सबसे ज़्यादा वैकेंसीज निकलने की संभावना है और एग्रीकल्चर में काफ़ी कम वैकेंसीज हैं। उसके अलावा आर्ट में भी और फिजिकल एजुकेशन में नॉर्मल वैकेंसीज रहेंगी। आप यहाँ पर आंकड़े देख सकते हैं जो हमने पिछले वर्षों की जो वैकेंसीज हैं उनके आधार पर आपके सामने प्रेजेंट करे हैं। आंकड़े मैं फिर से आपसे कहूंगी कि हंड्रेड परसेंट एग्जैक्ट तो नहीं है, लेकिन इसी के आसपास आपको इन सारे सब्जेक्ट्स में वैकेंसीज देखने को मिल सकती है। उसके अलावा मैं एक और चीज़ इस वीडियो के माध्यम से क्लियर करना चाहूंगी। मैंने यूपी lt grade का एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको सारी डिटेल दी थी lt grade से रिलेटेड, और उसमें मैंने यूपी टेट की बात करी थी जिसमें बहुत सारे अभ्यर्थी बोल रहे थे कि यूपी टेट कंपलसरी नहीं है। बिल्कुल भी सही बात है कि यूपी टेट या सी टेट अभी lt grade में कंपलसरी नहीं है, लेकिन ऐसा सुनने में आ रहा था कि हो सकता है कि इस बार lt grade को भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में जोड़ा जाए, लेकिन सीधी सी बात है अभी ऐसा कुछ नहीं आया है तो कोई जरूरी नहीं है ये आएगा। लेकिन हाँ, बीएड आपका कंपलसरी है, बीएड आपका कंप्लीट होना चाहिए, ये मस्ट है। उसके अलावा अभी यूपी टेट या सी टेट पे कोई भी बड़ी अपडेट नहीं जानने को मिली, केवल सुनने में आ रहा था, तो आप लोग परेशान ना हो। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करो, और जैसे ही कुछ और अपडेट्स मिलती हैं आपको इस चैनल के माध्यम से जल्द से जल्द मिल जाएंगी। नमस्कार।